बरसात के दिन में एक हलचल भरा कैफे, जहाँ दो अजनबी पास पास की मेज़ों पर अकेले बैठे हैं, अपने विचारों में खोए हुए हैं। खिड़की के शीशे पर बारिश की बूंदें बाहर की दुनिया को धुंधला कर देती हैं। एक भीड़ भरे कैफे में सारा ने बारिश की ओर देखते हुए कॉफी की चुस्की ली। उनकी आंखें मिलीं और कुछ जादुई चमक उठी। रोमांटिक क्षणों का एक संग्रह जिसमें पार्क में सैर, सूरज के नीचे पिकनिक और साझा हंसी शामिल है। जैसे जैसे दिन हफ्तों में बदले, सारा और अली का प्यार परवान चढ़ने लगा। उनकी आत्माएं आपस में जुड़ गईं और उन्होंने एक साथ आनंद की दुनिया की खोज की। प्रेम नोट्स, चुराए गए चुंबन और साझा किए गए सपनों ने उनके दिनों को भर दिया। परी रोशनी के साथ एक चांदनी छत, जहां सारा और अली करीब खड़े हैं, एक अंतरंग पल साझा कर रहे हैं। एक शाम तारों भरे आकाश के नीचे अली ने सारा का हाथ थाम लिया और अपनी गहरी भावनाओं को कबूल किया। जब उसे एहसास हुआ कि वह भी ऐसा ही महसूस कर रही है तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। यह शुद्ध असुरक्षा और जुड़ाव का क्षण था। अस्पताल का एक कमरा जिसमें सारा अस्पताल के बिस्तर पर लेटी हुई है, जो चिकित्सा उपकरणों से घिरा हुआ है। त्रासदी तब हुई जब माया गंभीर रूप से बीमार पड़ गई, क्योंकि वे एक दूसरे को खोने की संभावना का सामना कर रहे थे। एक पार्क बेंच पर एक आंसू भरा ब्रेकअप दृश्य जहां सारा और अली बैठे हैं, एक दूसरे से दूर देख रहे हैं। सारा की बीमारी बिगड़ गई और भावनात्मक तनाव असहनीय हो गया। एक दिल दहला देने वाले फैसले में उन्होंने उसे पीड़ित देखने के दर्द से एक दूसरे को बचाने के लिए अलग होने का फैसला किया। जब उन्होंने दर्दनाक अलविदा कहा तो उनके चेहरे से आंसू बह निकले। सूर्यास्त के समय एक शांत समुद्र तट, जहां सारा और अली अलग अलग खड़े होकर क्षितिज को देखते हुए विचारों में खोए हुए हैं। साल बीतते गए और सारा की सेहत में धीरे धीरे सुधार होने लगा। प्रत्येक ने अपने खोए हुए प्रेम की स्मृति को संजोया। एक दिन संयोग से वे एक शांत समुद्र तट पर फिर मिले। वे भावनाएं जो उन्होंने अपने अंदर दबी हुई थीं वापस आ गईं और उन्हें एहसास हुआ कि उनका प्यार शाश्वत था। सारा और अली का पुनर्मिलन खुशी और राहत के आंसुओं से भरा था। उनका प्यार समय और दिल टूटने की परीक्षा के बावजूद कायम रहा। दोस्तों और परिवार से घिरे हुए उन्होंने अपने बचे हुए समय का अधिकतम लाभ उठाने और हर पल को एक साथ संजोने का फैसला किया। जैसे ही वे गले मिले, कैफे के बाहर बारिश होने लगी, लेकिन इस बार यह एक आशीर्वाद की तरह महसूस हुई जिसने उनके पिछले दुख को धो दिया और महसूस। सारा और अली का पुनर्मिलन खुशी और राहत के आंसुओं से भरा था। उनका प्यार समय और दिल टूटने की परीक्षा के बावजूद कायम रहा और उनकी प्रेम कहानी में एक नए सुंदर अध्याय को जन्म दिया।